हेलो दोस्तों दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम star delta starter का पावर डायग्राम समझेंगे। इसके पहले मैंने कंट्रोल डायग्राम बनाया है जो आपको ऊपर आई करके बटन में मिल जाएगा। आपको पावर डायग्राम देखना है तो इस वीडियो के अंदर आपको क्लियर हो जाएगा। दोस्तों मैं पावर डायग्राम आपको समझाने से पहले मैं आपको क्लियर भी करता चलूँगा कि पावर डायग्राम कैसे काम करता है। तो दोस्तों पावर डायग्राम के अंदर हमारे सिंपल ये ऐसे हमारी Motor के ऊपर connection प्लेट होती है, ठीक है। तो ये connection प्लेट के ऊपर हमारे छः टर्मिनल होते हैं। हम क्या करते हैं दोस्तों, star delta starter के अंदर हम कुछ समय के लिए Motor को स्टार्टिंग में star contactor चलाते हैं। हमारे पास क्या होते हैं, तीन contactor होते हैं। ये समझ लीजिए आपको बहुत ही ज़रूरी होगा और मैं आपको कुछ चीज़ें बेसिक भी बताऊँगा इसमें कि star delta starter क्यों यूज में लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें। तो दोस्तों तीन starter होते हैं, जिसमें एक होता है हमारा मेन होता है, एक होता है star और एक होता है डेल्टा। हमारा क्या काम करते हैं हम, सबसे पहले हम मेन को स्टार्ट करते हैं। मेन के साथ साथ हम star को स्टार्ट करते हैं और star को थोड़ी देर के बाद बंद करके डेल्टा को स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ऐसा हम क्यों करते हैं, तो वही चीज़ है, वो चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों देखो हमारे Motor के ऊपर ऐसे छः तार निकल रहे होते हैं, तो ये छः तार होते कैसे, देखो जैसे ये वाइंडिंग है, तो ये वाइंडिंग का ये जो तार है ना, ये तार ऐसे घूम के आता है पूरी Motor के अंदर, पूरी Motor के अंदर घूम के आता है और फिर एक और निकल जाता है। तो ये जैसे यू वन है, ठीक है, तीन वाइंडिंग होती है, जैसे एक हो गई यू, ये वी और ये डब्ल्यू। जैसे अगर थ्री फेज जो भी Motor है उसके अंदर तीन वाइंडिंग होती है अंदर, एक दो और तीन, ठीक है, तीन वाइंडिंग होती है। और तीन वाइंडिंग है तो उसकी जाहिर सी बात है छः वायर होंगे। तो ये छः वायर जो आते हैं तीन वाइंडिंग के आते हैं, ठीक है। जैसे इसके अंदर भी छः वायर आ रहे हैं, तीन वाइंडिंग के आ रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों क्या होता है ना, इसी वाइंडिंग का एक सिरा निकलता है और इसी वाइंडिंग का दूसरा सिरा निकलता है। तो हम जो star connection जो होता है ना, उसके अंदर क्या करते हैं, हम एक वाइंडिंग के हर वाइंडिंग जितने भी तीन वाइंडिंग है तो तीनों वाइंडिंग के एक एक सिरे को शॉर्ट कर देते हैं। जैसे इधर का शॉर्ट कर दिया या इधर का शॉर्ट कर दिया, अभी जैसे हमने इधर का शॉर्ट कर दिया, तो इसके अंदर क्या करते हैं हम star connection में इधर के तीनों को शॉर्ट कर देते हैं। आप चाहो तो इधर के तीनों को भी कर सकते हो, पर यानी अलग अलग वाइंडिंग होनी चाहिए, ठीक है। तीनों वाइंडिंग के एक एक सिरे को शॉर्ट करके दूसरे सिरे में हम आर वाई बी दे देते हैं। जैसे ये वाइंडिंग है, ठीक है, ये वाइंडिंग है, हम चाहेंगे इन तीनों को शॉर्ट कर देंगे और यहाँ पे आर वाई और बी दे देंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, इससे एक चीज़ होगी कि हमारी जो भी एक वाइंडिंग है उस वाइंडिंग के ओनली टू ट्वेंटी वोल्ट जा रहा है, ओनली एक सिंगल फेज दे रहा है। अभी जैसे एक वाइंडिंग है, जैसे ये यू वाइंडिंग है, फिर ये नीचे वी और ये डब्ल्यू है, तो यू वाइंडिंग के अंदर ओनली हमारा आर फेज जा रहा है, वी वाइंडिंग के अंदर हमारा ओनली फॉर वाई फेज जा रहा है और डब्ल्यू वाइंडिंग के अंदर ओनली हमारा फर्स्ट ब्लू फेज जा रहा है। तो दोस्तों ऐसा होता है, हम ओनली एक वाइंडिंग के अंदर टू ट्वेंटी वोल्ट देते हैं। पर जो हम क्या करते हैं, कुछ समय के बाद हम star को बंद करके डेल्टा को स्टार्ट कर देते हैं। मेन तो हमारा चलता ही रहता है, पर star को बंद करके हम डेल्टा स्टार्ट कर देते हैं। तो उसके अंदर क्या करते हैं हम, उसके अंदर भी हमारा कुछ इस प्रकार तीन वाइंडिंग ही है Motor की, तो ठीक है, ये Motor की तीन वाइंडिंग। तो उसके अंदर हम क्या करते हैं, पहले हमारे हम क्या star contactor बंद करते हैं ना, तो star contactor का सिरा कुछ इस प्रकार होता है, जैसे इधर Motor के तीन तार आते हैं और इधर हम तीनों शॉर्ट करते हैं। तो ये जो तीनों शॉर्ट, ये star contactor कहीं पे भी आपको दिखे तो तीनों शॉर्ट हो रहे हैं ऊपर का, तो वो star contactor है। डेल्टा contactor के अंदर हम क्या करते हैं, हम इस चीज़ को star को बंद कर देते हैं, star को बंद करने के बाद डेल्टा को लगा देते हैं। तो डेल्टा के अंदर क्या करते हैं, जैसे हमारा एक मेन चलता रहता है और एक डेल्टा चलता रहता है, तो यानी एक सिरे में हम जैसे वाइंडिंग है, जैसे वाइंडिंग के दो तार है, तो इस वाइंडिंग के यहाँ पे हम आर देंगे, और इसके अंदर हम वाई दे देंगे, यानी दो फेज दे दिए ना, एक रेड फेज दे दिया और एक येलो फेज दे दिया। अगर हम इसी वाइंडिंग के अंदर आर भी इधर भी दे दे, इधर भी आर दे दे, तो वो वाइंडिंग हमारी नहीं चलेगी और हमारी Motor ख़राब हो सकती है। तो इस चीज़ का हमको ध्यान रखना है। एक वाइंडिंग के अंदर अगर इधर हमने आर दिया है तो इधर वाई दिया है, वो मैं आपको अभी बताऊंगा आगे पावर डायग्राम जब बनाऊंगा यहाँ पे, तब आपको धीरे धीरे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इस सर आर दिया, इधर वाई दिया, ठीक है। तो अब इधर R red yellow blue, R Y भी तीनों दे दी एक एक वाइंडिंग में। तो अब ये येलो वाली के सामने हम दे देते हैं ब्लू, ठीक है, और ये ब्लू के सामने हम दे देते हैं रेड। तो यानी दो दो फेस हर वाइंडिंग के अंदर गए, मतलब हर वाइंडिंग के अंदर 440 वोल्ट गए। पहले हम 220 वोल्ट दे रहे थे, फिर हम 440 वोल्ट दे रहे हैं। तो दोस्तों ऐसा क्यों कर रहे हैं, हम 220 पहले दे रहे हैं तो 220 में ही चलने देते हैं। तो दोस्तों ऐसा इसलिए करते हैं ना क्योंकि दोस्तों देखो हमारी Motor है, एक Motor है जो हमारी सात किलोवाट की मान के चलो, वो हमारी दस एम्पियर लेगी, लगभग दस एम्पियर उसका रेटेड करंट होगा शायद, है ना। तो 10 एम्पियर जब वो रेटेड करंट है तो जब वो स्टार्ट होएगी ना तो वो 10 एम्पियर नहीं, उसके तीन से चार गुना हमारा ज़्यादा करंट लेती है, मतलब 40-50 एम्पियर हमारा स्टार्टिंग में लेगी। तो दोस्तों वो 40-50 एम्पियर लेगी ना तो ये जो वाइंडिंग जो होती है ना Motor के अंदर, ये जल सकती है उसके कारण, ठीक है। और जल सकती है तो हम एम्पियर तो बहुत ज़्यादा लेंगे, उसके साथ साथ हम इतने वोल्टेज भी दे देंगे हर वाइंडिंग के अंदर फोर फोर्टी वोल्टेज, तो वो नुकसान दे सकता है। तो इसलिए क्या करते हैं हम स्टार्टिंग में star में कनेक्ट कर देते हैं। Star में कनेक्ट करने से हम क्या एक वाइंडिंग के अंदर ओनली टू ट्वेंटी वोल्ट देते हैं। उसके बाद में हम थोड़ी देर के बाद star को बंद करके डेल्टा में connection करते हैं और डेल्टा के अंदर हर वाइंडिंग में फोर फोर्टी वोल्टेज जाते हैं। क्योंकि ये जो स्टार्टिंग में जो चालीस से पचास एम्पियर जाता है, ये ओनली हमारा स्टार्टिंग में पाँच दस सेकेंड भी नहीं जाता, इतने मुश्किल भी नहीं जाता, इससे भी कम में हमारा इतना एम्पियर लेता है। तो इसको बोलते हैं हम इनरश करंट। तो इनरश करंट से हमारी Motor को प्रोटेक्शन के लिए हम इसको star delta connection में करते हैं, ठीक है। उम्मीद है कि आपको ये तो समझ आया होगा। अब मैं आपको हमारा पावर डायग्राम बताता हूँ कि पावर डायग्राम कैसे बनता है। तो दोस्तों सबसे पहले हमारे आर वाई बी, ठीक है, तीन फेस आए। तीन फेस हम सबसे पहले हमारा, आप mcb कहीं पे यूज करते हैं, कहीं पे फ्यूज यूज करते हैं, तो mcb का भी मैं यहाँ पे सिंबल बना देता हूँ, कहीं कहीं पे mcb को यूज करते हैं। तो दोस्तों जो हमको यूज आए आपके अनुसार आप इसमें लगा सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे mcb लगा देता हूँ, ठीक है। तो mcb का सिंबल मैं बना रहा हूँ यहाँ पे, थ्री पोल की mcb है तो यहाँ पे थ्री पोल का mcb का सिंबल बना दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। थ्री पोल की mcb के बाद में mcb क्यों लगाते हैं, कहीं कहीं पे क्या पहले फ्यूज लगाते थे, आजकल हर जगह धीरे धीरे करके mcb को उपयोग ले रहे हैं, क्योंकि mcb कभी ट्रिप हुई तो उसको वापस वापस रीसेट करके स्टार्ट करते हैं, पर फ्यूज को क्या दोस्तों वापस हमको चेंज करना पड़ता है, ये दिक्कत होती है। स्टार्टिंग में एक बार खर्चा होता है mcb में, पर बाद में आगे जाके सही रहता है। mcb से हमारा फेस आएंगे तीनों, तीनों mcb जैसे ही हमने ऑन करी, अब mcb के बाद में हम सबसे पहले ओवरलोड रिले लगा देंगे, ठीक है, थर्मल ओवरलोड रिले जो फिर प्रोटेक्शन के लिए काम आएगी हमारी Motor की, ठीक है। तो ओवरलोड रिले के थ्रू हमारी Motor के अंदर जो हमारे contactor, contactor के अंदर हमारी ओवरलोड रिले के थ्रू सप्लाई जाएगी, ठीक है। mcb ऑन करी, ओवरलोड रिले में सप्लाई, ओवरलोड रिले से हमारा contactor में सप्लाई जाएगी, ठीक है। यहाँ पे मैं contactor बना रहा हूँ, ठीक है, ये थ्री पोल का contactor है। थ्री पोल के contactor के अंदर हमारे आर वाई और बी आ गए और ये थ्री पोल का contactor हमारा Motor के connection में चले जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक मैं Motor बना देता हूँ, ये Motor के टर्मिनल बना देता हूँ, एक दो तीन और ये एक दो तीन, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ इसके अंदर, जैसे मैं इधर बता देता हूँ आपको, जैसे ये है, है ना, ठीक है, टर्मिनल बॉक्स है, एक दो तीन और ये एक। अब जैसे हमारे, मैंने आपको बोला था ना कि एक वाइंडिंग होती है उसके दो सिरे होते हैं, तो अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है, वैसे क्या अधिकतर मोटरों के अंदर ऐसा ही होता है, जैसे ये वाइंडिंग है, जैसे ये यू वाइंडिंग है तो इसका यू वन सिरा ही है, तो इसका जो अगली वाइंडिंग का जो सिरा होगा वो इसके सामने नहीं रखते, वो रखते हैं इधर, ताकि कभी कोई शॉर्ट करे तो दिक्कत नहीं आए, delta connection में दिक्कत नहीं आए, ठीक है। जैसे यू है तो ये you one you to होगा, जैसे ये वी है वन है तो ये वी टू होगा, ये डब्लू वन है तो ये वाला डब्लू टू होगा, ठीक है। मतलब आमने सामने अलग अलग होता है, ठीक है। तो अब मैं बताता चलता हूँ आपको यहाँ पे, जैसे हमने इधर आर फेस के अंदर हमने इससे कनेक्ट कर दिया, ठीक है, एक वाइंडिंग जोड़ दी, और दूसरा हमने इधर जोड़ दी ये वाई से, और ये तीसरी जोड़ दी हमने बी से, ठीक है, इस प्रकार जोड़ दी। आपको पता चलेगा अभी धीरे धीरे, टेंशन वाली बात नहीं है। इसके बाद में हम एक और contactor यहाँ पे लगाते हैं, ठीक है। इस contactor में सप्लाई हम सीधी सिंपल यहाँ से ले रहे हैं, तो आप ले लीजिएगा यहाँ पे मैं आर वाई बी, ठीक है, ये बी, ये येलो और ये रेड, ठीक है। आर वाई बी हमारी आप मान लीजिए यहाँ पे आर वाई और ये बी आ गई, ठीक है। तो अब ये आर वाई बी यहाँ से उठेगी और देखो दोस्तों, अब जैसे इसके अंदर हमने ये सिरा, जैसे जैसे ये यू वन है, ठीक है, ये वी वन है और ये डब्लू वन है, ठीक है, ये वी वन है, ये वी वन, ये यू वन है और ये डब्लू वन है, ठीक है, तीनों एक एक हो गए। तो अब इसके अंदर, इसके अंदर हमने जैसे रेड फेस हमने, रेड फेस में हमने यू वन दिया, तो अब इधर रेड फेस में हम वी टू देंगे, ठीक है। तो ये वी वन की सप्लाई है, तो अब देखो ये वी टू है, ये वी टू दिया, और ये येलो में हम दे देंगे, येलो इधर हमने किस में दिया, येलो इधर हमने दिया था हमारे, जैसे ये यू है, ये वी वन है और ये डब्लू वन है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डब्लू टू, ये हो गया हमारा यू टू और ये हो गया हमारा वी टू. तो हमने रेड फेस में हमारे वी टू जोड़ दिया, ठीक है, ठीक है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हमने जैसे इधर रेड फेस में यू वन दिया तो इधर हम रेड फेस के अंदर वी वन देंगे, ठीक है। इधर हमने येलो फेस में वी टू दिया तो इधर हम येलो फेस में डब्लू टू देंगे, और इधर हमने ब्लू फेस में डब्लू टू दिया है तो इधर हम डब्लू फेस में यू टू दे देंगे, यानी हर वाइंडिंग के अंदर अलग अलग। और एक और contactor हम लगाएंगे यहाँ पे, जिसको बोलते हैं हम स्टार contactor, जो मैंने आपको बताया था कुछ सेकंड के लिए स्टार्ट करते हैं टाइमर के थ्रू। तो इसके अंदर कुछ नहीं, हम यहाँ से तीनों वाइंडिंग जो हमारी Motor की जो आ रही है वो Motor के हम तीनों यहाँ से एक एक करके तीनों में हम ले लेंगे, ठीक है, एक एक करके ले लेंगे। यहाँ से ये एक आ गया, इसका ये दूसरा आ गया, जंप करके लेना है, ठीक है, मैं आपको समझाने के तरीके से बताऊँ। और इधर हम तीनों को शॉर्ट कर देंगे, कुछ इस प्रकार होती है हमारी power wiring. तो दोस्तों वीडियो अगर आपको समझ आया होगा वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या सुझाव हो तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और इलेक्ट्रिकल की वीडियोस और देखने के लिए चैनल को जो सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।